बहुजन समाज पार्टी मिशन 2024 के मद्देनजर उत्तर प्रदेश में अपनी खोई जमीन वापस हासिल करने के काम में लग गई है, जिसके तहत पार्टी ने मंडल स्तर पर कार्यकर्ता सम्मेलन करने शुरू कर दिए हैं, जिसके तहत अब तक 17 मंडल में कार्यक्रम हो चुके हैं। खुद पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विश्वनाथ पाल ने 23 दिसंबर 2022 को अयोध्या से इन सम्मेलनों की शुरुआत की थी। 18 जनवरी को अंतिम मंडल लखनऊ में कार्यकर्ता सम्मेलन होगा। इसके बाद 20 जनवरी से जिला स्तर पर ऐसे ही सम्मेलन शुरू होंगे, जिसमें प्रदेश अध्यक्ष खुद रहेंगे। Mayawati पहले ही ऐलान कर चुकी है कि चुनाव में किसी से गठबंधन नहीं होगा। पार्टी अपने दम पर चुनाव लड़ेगी। पार्टी का फोकस कैडर मोबिलाइजेशन और गांव-गांव बीएसपी को पहुंचाने पर है। पार्टी का मानना है कि इससे निकाय चुनाव की जमीन तो तैयार होगी ही, साथ ही 2024 में मजबूती से मैदान में रहेंगे। मंडल स्तर का अंतिम कार्यक्रम 18 जनवरी को लखनऊ में। इसके बाद 20 जनवरी से जिला स्तर के कार्यक्रम शुरू हो जाएंगे। जिला स्तर पर सभाएं कराने के साथ ही रिव्यू मीटिंग भी होगी। युवाओं को कैडर के आधार पर तैयार करेगी बसपा। पार्टी का फोकस बूथ कमेटी से लेकर प्रदेश कमेटी तक सभी जगह 50 फीसदी भागीदारी युवाओं को देने पर है। बहुजन समाज पार्टी एमएलसी और लखनऊ मंडल के प्रभारी भीमराव अंबेडकर ने कहा कि युवाओं को लंबे समय से कैडर नहीं मिला है। वे लोगों को कांशीराम जी, Mayawati और जो वरिष्ठ थे उनसे कैडर मिला है, लेकिन 10 साल से बहुजन समाज पार्टी में कैडर नहीं हो पाया तो युवा पीढ़ी समझ ही नहीं पा रही कि उनका मिशन क्या है। 50 फीसदी युवा का मतलब है बूथ कमेटी, सेक्टर कमेटी, विधानसभा कमेटी, जिला कमेटी, मंडल की कमेटी, प्रदेश की कमेटी। हर कमेटी में 50 फीसदी युवाओं को भागीदारी देनी है, जिससे उनका मिशन मूवमेंट खत्म ना हो, क्योंकि ये ऐसा मिशन है जिसके लिए बहुत बलिदान दिया गया है। युवाओं को कैडर बेस पर तैयार करेंगे जो इस लड़ाई को मंजिल तक पहुंचाएंगे। प्रभारी भीमराव अंबेडकर ने कहा कि Mayawati ने संगठन में जमीनी स्तर से काम करना शुरू किया और उत्तर प्रदेश की चार बार मुख्यमंत्री रही। जिस तरह वह 10-10, 20-20 लोगों की कैडर बैठकें करती रही है, वैसे ही अब करनी है। संविधान में जो अधिकार मिले हैं वह तब हासिल होंगे जब वोट की ताकत से अपनी सत्ता बनाएंगे। ये बात समाज को समझाने के लिए इस पर काम कर रहे हैं। सरकार अगर कहती है कि देश में इक्यासी करोड़ लोगों को निःशुल्क राशन देते, इसका मतलब इक्यासी करोड़ लोग वो है जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करते।